बिहार विधानसभा चुनाव दो हज़ार बीस की तैयारियां जोरों पर हैं। हर कोई प्रत्याशी चाहता है कि पार्टी की ओर से हमें टिकट मिले। बात करते हैं सहरसा जिले के महिषी विधानसभा की, जहां बिहार सरकार के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री रहे डॉक्टर अब्दुल गफ्फर जो इस दुनिया को कई दिन पूर्व अलविदा कह गए। आपको ये भी बता दें कि उनके परिवार के लोगों की भी चाह है कि पार्टी की ओर से मंत्री के बड़े बेटे डॉक्टर अब्दुर्र रज्जाक को महिषी विधानसभा से राजद सीट पर चुनाव लड़ने का मौका देना चाहिए। परिवार वालों को उम्मीद है राजद सुप्रीमो लालू यादव और विपक्ष के नेता तेजस्वी यादव पर महिषी विधानसभा से डॉक्टर अब्दुर्र रज्जाक को आलाकमान के निर्णय और जनता की मांग पर चुनाव मैदान में जरूर उतारेंगे। मंत्री जी के पैतृक गांव जिले के महिषी प्रखंड के भेलाही पंचायत स्थित बोहरवा में परिवार वालों ने मीडिया के सामने बात रखी है। मंत्री के बड़े भाई ईशा साबिर ने कहा, मंत्री के बेटे अब्दुर्र रज्जाक को अगर जनता टोपी पहना देती है तो वो टोपी का लाज पिता की तरह ही रखेगा और जनता को शिकायत का मौका नहीं देगा। भाई क्यामुल हक ने कहा कि डॉक्टर रज्जाक महिषी विधानसभा से राजद प्रत्याशी के रूप में आए, निश्चित रूप से राजद की सरकार तेजस्वी की सरकार होगी। साथ ही उन्होंने कहा कि इस क्षेत्र को मंत्री जी ने बहुत मेहनत से सींचा है, उसमें जो आधा अधूरा काम बचा हुआ है, यदि अब्दुर्र रज्जाक को मौका मिलेगा तो वो काम जरूर पूरा होगा।
चाह रहे हैं।
देखिए, हमारे परिवार से जब गफूर साहब इस दुनिया से चले गए तो जो पार्टी के जो वर्कर लोग हैं उन लोगों के मांग पर हम सभी लोग महिषी वासी के इस मार्गदर्शन पर उन लोगों का ये मांग हुआ कि परिवार में डॉक्टर अब्दुल रज्जाक जो इंजीनियर हैं, तो जब गफूर साहब चले गए तो सब लोगों ने कहा कि भाई उनको ही लाया जाए क्योंकि उसके परिवार में उस लायक है। तो महिषी विधानसभा के लोगों के मांग पर अब्दुल रज्जाक साहब को फेस किया गया और वो तैयार हैं। और हम परिवार से भी चाहते हैं, महिषी विधानसभा के लोगों की आवाज़ भी है कि परिवार को मौका मिलना चाहिए, क्योंकि गफूर साहब के बदले में इस इलाके को बेहतर से बढ़िया से मेहनत मशक्क़त करके जो सींचा है, जो आधा अधूरा काम है, तो अगर अब्दुल रज्जाक को ये मौका मिलेगा तो निश्चित रूप से उसको पूरा करने का काम करेगा। तो हम परिवार से भी चाहते हैं कि उनको मौका मिलना चाहिए। रज्जाक महिषी विधानसभा का राजद प्रत्याशी के रूप में आवे, बाकी आला कमान के ऊपर निर्णय है।
फिर भी आला कमान से क्या उम्मीद रखते हैं कि?
आला कमान से भी और जो भी हमारे शीर्ष नेता हैं, राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी और हमारे विपक्ष के नेता भाई तेजस्वी प्रसाद यादव जी, उन्होंने युवा को लेकर के जिस तरीके से प्रदेश में प्रचार प्रसार किया है, तो निश्चित रूप से राजद का सरकार होगा और युवा पीढ़ी आगे बढ़ रहे हैं और बढ़ चढ़ करके तेज तेजस्वी सरकार बनाने के लिए बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रहे हैं। तो ये पूरी उम्मीद है हम लोगों को भी कि आला कमान युवा को फोकस कर रहे हैं प्रदेश में, तो हमारे अब्दुल रज्जाक साहब युवा नेता हैं और गफूर साहब के बड़े पुत्र होने के नाते उत्तराधिकारी तो नहीं कहा जाए, लेकिन लोगों के मांग पर वो निश्चित रूप से उस पर खड़ा उतरेंगे अगर ये निर्णय आला कमान का होता है तो।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम क़यामुल हक हुआ।
मुझे पूर्ण विश्वास है कि अगर जनता ने उसको टोपी पहना दिया तो वह टोपी का लाज रखेगा, शिकायत का मौका किसी को नहीं मिलेगा, जाने। और उसका बेटा भी इसी तरह का है, जाने।
अब की बारी बिहार विधानसभा चुनाव में उनका बेटा चुनाव लड़ेगा, कहाँ से?
हाँ हाँ, नहीं वैसी से।